चलिए आपको सीधी लिए चलते हैं वित्मंत्री निर्मला सीधारमन की प्रस कॉन्फरेंस में अपका. नवीजुन नवीजर दीजिए को जो है और दी नवंजुन को नवे लाफ टोुम अमावबकल आजीज इनवान करे हैं जूनच्छ विल्युन हैं, या शीरॉम विल्यूट आद्निली नवनियों इनीनराइप नाय मैंून। औेाज़ एडिर शबसना पारे चाहे निय्ट झार्डशेव हैं दी गाहेजित अधिजिट एक्रत्रहुशनिः इत्रहुप्रोंग इन आफज़ के बड़पने बड़ाधिक दिलाग्रों इन अपक्ति अग्रुबतर हुटरी तेपने आप हैं च्यास्त बेना जाओंस, इन थाना, जाओंस, प्राफंस जाओंस, और झाहले लग व्रावश्ति कर दोकित दूजिरूप्य कर अधर्वाओंस, जा, विरण तर प्रॉपोरी क्यों अभी जाओंस, य्यूद सब्सक्राइबंस, प्रावी कर दूद अदिछूजित, यूजू प्योर्त प्यार्जिए अधर्ट साथ जर मेंखनी अधर्टॉ शर्टिण अधर्ड को जो जोगार्टॉ इसा थेक्ट लागिस अधर्ट की लिए गप टॉकिन अधर्ट के अन्यादॉ ज़ चरह जाफनान्टाज़ने है और नडूचर जाफने वार्ट कर्दाव कहते हैं इना प्रॉम् है जानीड फिट कोटर फैंड में अभले इंपर है तो और जानी इंप्रोंग नहीं अभरेंट प्रश्ट करदा यह श्युटाइंध प्यूटरा कर भाफ घ्च व स्टे इन और ना करने गुछ उन्हान ची आवसाप्ट ना वीूओस वक्टास पार्टा भार्टाउन परना घजए कि लिमक्ट करना थी अप्टान पार्टाहिए जला की वसके प्रवाद है व्याद बेस्टान एक प्यास करने अवाद बत्पटाब प्रफ विर मेंजा, व्या झाओ करन the peasants and the marginal farm landholders that they concluded, almost concluded the rabbi crop harvest and also many of the states have been successful in somehow pushing ahead with due procurement process. The crops have been largely procured in the wheat and the rice growing areas, the process is ongoing but it goes to the credit of our rural population. So today, therefore, I'll also be showing you a slide a bit later on what we have done in the last two months to make sure that agriculture work was supported during the lockdown, just the two-month story. But otherwise, post that, I'd like to highlight what are we announcing today for supporting agriculture and allied activities. I'll be announcing eleven measures, eleven measures, and from among them, eight of them relate to strengthening infrastructures, strengthening capacities, building better logistics and so on. So eight of them, eight of the eleven, relate to such things where government allocates money, activities will be undertaken in such a way that very quickly we can ramp up on storage capacities, logistics and so on. The rest three today of the eleven will pertain to governance and administrative reforms. So that's the picture I'd like to put before you. But before we go to the slides in Hindi. Sirye G. नमashkan... नमाशकार.. आतमनिर्वभ भारत अभ्यान में, मार्णियपरदान मंत्री मोदी जी ने... वीस लाग क्रोड का जो पैकेज डिया है उसके ही आज तीसरे दिन की मीडिया ब्रिफिंग में आपके सामने उपस्तित हैं. और आज क्रिशी के उपर जाता बात करेंगे क्रिशी अगर किसान केंद्रित नहीं होगी किसान कल्यान के लिए नहीं होगी मुझे लगता है धुरा रह जाता है शायद यही कारण है कि पर्धान मंतरी मोधी जी ने इसका नाम भी कृषी किसान कल्यान मंत्राले जैसे रखा था तो किसानों के कल्यान के लगा अतार पिछले पांचे वर्षों में कदम उठाए गए चाहे वो पी-एम किसान योजना है कि साल में 6,000 रप्य किसानों के खाते में सीधा जाएगा क्रोडों किसानों का आज सीधा उसका लाप मिलता है परधान मंत्री फसल भीमा योजना बाढ़ सुखे के समय उनको भरपाई होना स्वाइल हेल्थ कार बनाकर उनकी जमीन के बारे में बताना कि बहुत सारे कदम पूर में उठाए गए और पिछले कल भी जब हमने प्रवासी मजदूर उनकी समस्याओं को लेकर बहुत सारे मोधी सरकार की और से उनके लिए कदम उठाए तो उसमें दो पाते हमने फार्मर्स के लिए भी किसानों के लिए भी कही थी और उसमें 30,000 क्रोड पे की जो अतिरिक्त एमर्जंसी वर्किंग कैपिटल कारशील पुंजी के हमने बात कही ये 90,000 क्रोड के इलावा थी जो किसानों के लिए नबाड के माद्यम से लगबग 3 क्रोड परिवारों को इसका लाब मिलेगा और 2,000,000 क्रेडिट कारड बना कर उनको लगबग 2,000,000 क्रोड का जो आमने लाब देना था धाई क्रोड किसानों को उसकी विशेश महीम चलाई जाएगी यह पिछले कलम आपने आपके सामने रखा था आज कुछ और कदम उस दिशा में हम उठाने वाले हैं जिसके 11 बिंदू होंगे उसकी जानकरिब हम आपको देंगे जाहते ही ऑन वे फिशेश कर आपके सामने प्रूज में आपकों खाले हिवाले किसान क्रड अवले का सर ले प्रूज करदे तुक्त करदे से ओुश다면 बझे जे ले जाएंपर बते तुशे हैं In the last two months, very quickly, a number of measures have been taken to support farmers, particularly additional steps that we have taken where the minimum support price purchases to an extent of 74,300 crores had taken place during the lockdown. 74,300 crores of purchases based on minimum support price happened during the lockdown and also 18,700 crores have been transferred to the accounts of farmers directly into the accounts under the scheme PM Kisan Samman and that is only during the two months. And then Fasal Bhima Yojana claim payments have been cleared to the extent of 6,400 crores in the last two months. Bhima Yojana claims when a farmer wants to utilize and ask for the claim so that he gets the insurance money in his name, such claims totaling 6,400 crores have been cleared in the last two months. We now move to the steps that I want to announce today. Oh, there are additional steps also for the animal husbandry which is worth recalling. Sorry about this. It is absolutely important to know that during the lockdown, all of you would have been reporting also media that milk was being produced and the usual restaurants and the hotels and the consumers were all under lockdown. So a lot of dairy industry people were put to severe difficulties. The milk was being thrown on streets saying our consumers are all locked down, they can't buy it from us. So during that period, 560 lakh per day of liters of milk, 560 lakh liters of milk were procured by cooperatives against the daily sale of 360 lakh liters which is produced per day. Now those were also utilized for a further amount of 111 crores liters have also been extra procured over and above the usual quantities which come to the market, 4,100 crores have been paid on that account. So money goes to the hands of the milk producing farmers or dairy keepers. A new scheme also was utilized for interest subvention of about 2% per annum for dairy cooperatives. Additionally, 2% per annum of interest subvention also was provided to incentivize prompt payment, repayment and interest servicing. So, and this scheme is further to be continued and this is expected to unlock 5,000 crores of additional liquidity benefiting 2 crores farmers. So, this is something which was triggered during the lockdown so that farmers get the money in their hands. This is the impact which I would like to draw your attention to. Thank you, finish that. Thank you. Thank you.